हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। मेरा नाम है राकेश और आज मैं फिर से आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन क्लास टेंथ के स्टूडेंट के मैथ बुक सीबीएसई से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, पेज नंबर 245, एक्सरसाइज 13.1, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम से ये क्वेश्चन है। तो चलिए पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को, देखते हैं इसमें क्या पूछा गया है। हम्म, वुडन आर्टिकल, एक लकड़ी का आर्टिकल है कोई, was made up by scooping out a hemisphere. तो स्कूपिंग आउट का मतलब होता है कि खोद करके निकालना, मतलब इस प्रकार का जो एक कटोरे जैसा हिस्सा है नीचे से भी और ऊपर से भी काट के निकाल लिया गया है, किससे? cylinder से, ठीक है। तो from each end of a solid cylinder as shown in figure 13.11। तो if the height of the cylinder is 10 centimetre and its base is half radius 3.5 centimetre, find the total surface area of the article. हमें यहाँ पर टोटल सरफेस एरिया बताना है, ध्यान रखिएगा। स्कूपिंग आउट का मतलब होता है खोखला करना, यानी कि खोद करके निकालना, काट कर निकालना। आप लोगों के में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे या जिनके माता-पिता ने ओखली देखा होगा। ओखली में सेम ऐसा ही किया जाता है, नीचे से और ऊपर से काट करके हिस्सा निकाल लिया जाता है, फिर उसमें धान दल रख के कूटा जाता है। तो यहाँ पर ऐसा ही कुछ शेप है और जिसमें आपको हाइट दिया गया है जो cylinder का वो 10 सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले लिख लेते हैं, given height of cylinder h is equal to 10 centimetre, ठीक, रेडियस ऑफ cylinder. अब देखिए जो रेडियस cylinder की होगी वही रेडियस हेमिस्फीयर की होगी। क्यों? क्योंकि देखिए जो सर्कुलर पोर्शन बन रहा है ऊपर का cylinder का और हेमिस्फीयर का वो सेम है, तो रेडियस भी क्या होगी, सेम होगी। कितना दिया है, 3.5 सेंटीमीटर। अब ये डेसिमल में है तो मैंने आपको बताया कि कभी भी फ्रैक्शन में रखने की कोशिश कीजिए, डेसिमल में रखने की कोशिश मत कीजिए। तो डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो हम क्या करेंगे, नीचे ऊपर 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 35 बाई 10 और 5 से डिवाइड कर देंगे तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, तो ये बनेगा जो रेडियस सेवन बाई टू सेंटीमीटर। यही रेडियस cylinder का भी होगा और यही रेडियस हेमिस्फीयर का भी होगा। तो अब इसको फाइंड कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर क्या होता है ना, सरफेस एरिया के केस में जैसे मान लो हम जो हिस्सा काट के नि-, निकालते हैं तो उसका सरफेस एरिया और बढ़ जाता है, टच करने वाला पोर्शन और बढ़ जाता है, तो इसलिए हमें सरफेस एरिया को ऐड करना पड़ता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, एक cylinder के सरफेस एरिया में, कर्व्ड सरफेस एरिया में हेमीस्फेयर का कर्व सरफेस एरिया दो बार ऐड कर देंगे या टू इंटू हेमीस्फेयर का सरफेस एरिया कर देंगे। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। So the total surface area of the article, total surface area of the article, ठीक है। तो यहाँ पर अब क्या करना है हमें, देखो सी एस ए लगाना है किसका, सी एस ए लगाना है cylinder का, C S A of cylinder plus two into C S A of hemisphere. अब देखिए हेमीस्फेयर में सी एस ए नहीं कहा जाता, उसमें सरफेस एरिया कहा जाता है। तो सरफेस एरिया ऑफ हेमीस्फेयर, सबसे पहले वही काम हम लोग, अ, फार्मूला ड्राइव करेंगे, फिर आगे चल करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे जो सी एस ए होता है cylinder का वो होता है टू पाई आर एच, ठीक। और यहाँ पर जो हेमीस्फेयर का सी एस ए होता है वो होता है टू पाई आर स्क्वायर. आप देख रहे हैं यहाँ से टू पाई आर और two pi r same same है, तो इसको हम कॉमन कर लेंगे। ब्रैकेट में क्या बचेगा यहाँ पर, ब्रैकेट में एच बदलेगा बचेगा और प्लस टू आर बचेगा, ठीक है। अब ये हमारे पास फार्मूला है, अगर ऐसा कोई केस आता है कि किसी भी cylinder के दोनों एंड पर, अ, जो दो हेमीस्फेयर है वो जोड़े गए हैं या काट करके निकाले गए हैं, तो उन दोनों के केस में ये फार्मूला आप डायरेक्ट रख सकते हैं, ये वाला, ठीक है, ये वाला फार्मूला आप डायरेक्ट रख सकते हैं और आपका डायरेक्ट सॉल्यूशन हो जाएगा। हाँ, अगर आपको फार्मूला ड्राइव करना आता है तो और अच्छी बात है, और आप ड्राइव करना सीखिए क्योंकि आगे बहुत सारे क्वेश्चन आएँगे इस प्रकार के। तो चलिए इसके सॉल्यूशन पे बढ़ते हैं। यहाँ से हमें हाइट पता है टेन सेंटीमीटर और रेडियस पता है seven by two. Value put करते हैं। टू इंटू पाई की वैल्यू होगी twenty two upon seven, R की वैल्यू होगी सेवन बाई टू, ब्रैकेट में था H, H stand for ten plus R कितना था सेवन बाई टू, बट यहाँ पर टू आर था सेवन बाई टू, ठीक है। तो यहाँ से आप देखो ये इस टू से ये वाला टू कैंसिल आउट हो जाएगा, इस सेवन से ये वाला सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा, इस टू से ये वाला टू कैंसिल आउट हो जाएगा। अभी के लिए क्या बचेगा हमारे पास, ट्वेंटी टू इंटू सेवनटीन, ठीक है। अब देखो, आप इसको चाहो तो आप ऐसे करके मल्टीप्लाई कर लो, अ, twenty two multiply by seventeen, लेकिन ध्यान से देखिए ऐसा आप कब तक करोगे। अभी यहाँ पे सेवनटीन का टेबल आता है, इधर से टू के बार पढ़ लीजिए, सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर, फोर राइट कर लीजिए, थ्री कैरी। अगेन सेवेंटी टू का टेबल, सेवेंटी का टेबल थर्ट, अ, टू बार पढ़िए तो थर्टी फोर हो जाएगा, सेवेंटी टू ज़ा थर्टी फोर, और थ्री को ऐड कर लीजिए तो कितना हो जाएगा थ्री सेवेंटी फोर।
ये सिर्फ कहने में बड़ा लग रहा है, करने में बहुत ही आसान है। हाँ, आप दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे हो जाएगा। तो अभी यहाँ से सरफेस एरिया टोटल कितना आ गया स्टूडेंट, 374। Therefore the total surface area of wooden article is 374। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ समझा पाया होऊंगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो लेके हम मिलते रहेंगे अगले वीडियोज़ में। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।